इस वीडियो में मैं आपको उताने वालाँ फ्रेंड्स के आद वान प्लस की मॉइल फोन में स्क्रेंस और साउंड को आप चालू कैसे कर सकते हैं इससे क्या होता है तो यह जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा चैनल पर नहे हैं चैनल सब सब्सक्राइब जरूर करिएगा इसके लिए आपको जाना है वन प्लस मॉइल फोन के सेटिंग्स में और शेटिंग्स में जाकर नहां पर आपको नीचा आना है नीचे साउंड और वैब्रेशन का ओप्सन मिलता है तो इस पर आप दीजिए क्लिक कर और उसके वाद इसमें आप थोड़े नीचा आईए नीचा ने पर आपको एक option मिल जाएगा haptic end tone का इस पर आप क्लिक करिये इसमें आपको यह. Screenshot Sound का option मिलेगा तो Screenshot Sound देखिए ओन करने के लिए आपको एक Screenshot Sound के side में ये setting मिल रहा इस पर आप क्लिक करिए Screenshot Sound on हो जाएगा विससे होगा क्या कि दोस्तों जब भी आप अपने फोन में Screenshot लेंगे मतलब Screenshot आप capture करेंगे तो Screenshot capture होने पर आपको एक टोन सुनाई देगा आपकी फोन में एक टोन बज़ेगा इस तरह के साथ Screenshot Sound को आप चालू कर सकते हैं या on करके योज आप कर सकते हैं वीडियो पसंद आए लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा